हे फ्रेंड्स, मेरे channel Manisha's art of cooking में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ चीज़ ऑमलेट की रेसिपी। चीज़ ऑमलेट खासकर बच्चों को बहुत पसंद आती है क्योंकि ये बहुत इसमें ढेर सारा चीज़ हम ऐड करते हैं और ये मुँह में खाते ही बिल्कुल चीज़ी चीज़ी सा फील आता है। एंड ये बड़ों को भी काफ़ी अच्छा लगता है। ये थोड़ा डिफरेंट नॉर्मल ऑमलेट से थोड़ा डिफरेंट है। एंड आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको भी बहुत अच्छा लगने लगने वाला है। तो चलिए फटाफट हम शुरू करते हैं आज की चीज़ ऑमलेट की रेसिपी।
अगर आज की रेसिपी आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कर लें और साथ ही साथ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर प्रेस कर लें क्योंकि इसी से मिलेंगे आपको मेरे नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन। तो चलते हैं और आज की रेसिपी को शुरू करते हैं।
तो cheese omelette बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बाउल ले लिया है और अब मैं तीन यहाँ पे अंडे का यूज़ करने वाली हूँ। तो मैंने यहाँ पे तीन अंडे तोड़ लूँगी। आप तीन से कम अंडे का यूज़ ना करें क्योंकि अभी मैं जो आज बहुत ही चीज़ी ऑमलेट बनाने वाली हूँ तो इसीलिए ये काफ़ी सॉफ्ट और स्पंज स्पॉन्जी बनते हैं। तो तीन अंडे मैं तोड़ लेती हूँ और तीन अंडे इसे मैं स्पून की हेल्प से फेंट लेती हूँ। मैंने यहाँ पे फेंटने के लिए स्पून का यूज़ किया है। आप यहाँ पे हैंड ब्लेंडर का भी यूज़ कर सकते हैं, इसलिए काफ़ी आसानी से इसे हम मिक्स करने में हेल्प होती है। अब अंडों को अच्छी तरह से फेंटने के बाद अब मैं हम इसमें ऐड करने वाले हैं हाफ़ कटोरी के करीब Spring onions. एंड अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं वन फोर्थ टी स्पून के करीब Butter. एंड Butter ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करने वाले हैं हाफ़ टी स्पून नमक और हाफ़ टी स्पून काली मिर्च। और अब मैं इसमें ऐड कर लेती हूँ दो बारीक कटे हुए हरी मिर्च। हरी मिर्च को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं या फिर आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो। और अब इन सारी चीज़ों को ऐड करने के बाद हम एक बार इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसमें हाफ चम्मच के करीब Oregano ऐड कर लेते हैं और इसे एक बार फिर से अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। एंड मिक्स करने के बाद अब हम इसमें आ, कुछ आई I mean mean, कुछ नहीं <laughs> मतलब अच्छे से बिल्कुल दिल खोल के डालें आप, इसमें चीज़ ग्रेट करके हम ऐड कर लेते हैं। यार हम cheese omelette बना रहे हैं तो अगर ये चीज़ ही नहीं होगा तो फिर मज़ा ही नहीं आएगा, इसलिए यहाँ बिल्कुल कंजूसी ना करें, यहाँ पे मन भर के चीज़ आप ऐड कर लें। एंड चीज़ ऐड करने के बाद हम एक बार इसे अच्छी तरह से फिर से मिक्स कर लेते हैं। ध्यान रखें यहाँ हमें बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं करना है एंड बहुत ज़्यादा अपना दम नहीं दिखाना है, यहाँ हल्के हाथों से बिल्कुल हमें प्रेस करते हुए लाइट मिक्स करना है।
एंड now हमारा cheese omelette का ये मिक्सचर बनके बिल्कुल तैयार है। अब हम चलते हैं इसे बनाने के प्रोसेस में। तो cheese omelette बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पैन चढ़ा लिया है गैस पे। अब मैं यहाँ पे हाफ टी स्पून के करीब Mustard oil ऐड किया है और साथ में यहाँ पे हम आधा चम्मच या फिर आपको अगर बहुत ज़्यादा इसे यम्मी बनाना है तो यहाँ पे एक चम्मच यहाँ पे आप Butter ऐड कर लें, ये बहुत अच्छा बनता है। एंड अब हम इसे चारों तरफ अपने पैन की स्प्रेड कर लेते हैं एंड इसे गर्म होने के लिए छोड़ देते हैं। जैसे ही हमारा पैन गर्म हो जाता है तो हम इसमें अपने सारे cheese omelette के मिक्सचर्स को आ, हम ऐड कर लेते हैं पैन में और इसे हम चारों तरफ अच्छी तरह से इवनली स्प्रेड हमें कर लेना है। हम अभी अपने गैस की फ्लेम को लो से थोड़ा सा ज़्यादा और मीडियम से थोड़ा कम, यानी लो और मीडियम के बीच में रखेंगे। और अब हम इसके ऊपर से चीज़ फिर से एक बार स्प्रेड कर लेते हैं एंड चारों तरफ इवनली हम एक बार चीज़ ऊपर से स्प्रेड कर लेते हैं। तो इससे क्या होता है कि ये एक बिल्कुल पिज़्ज़ा लुक्स क्रिएट होता है, तो ये भी बहुत अच्छा लगता है और बच्चों को बहुत ही अट्रैक्ट करता है। और अब हम अपने गैस के फ्लेम को कम्प्लीटली लो फ्लेम पे करके इसे हम दो मिनट कवर करके छोड़ देते हैं ताकि ये अच्छी तरह से ये कुक हो सके। एंड आफ्टर टू मिनट्स हम कवर को हटा के चेक कर लेते हैं एंड आप देख सकते हैं ये बिल्कुल आ, ये अच्छी तरह से ये कुक हो चुका है। एंड अब हम इसे आ, कोशिश करते हैं धीरे धीरे करके इसे हम फ्लिप कर लेते हैं। और आप ये इतना चीज़ी होता है कि ये इसके टूटने का काफ़ी डर होता है, इसलिए हम बहुत संभलते हुए आ, हम इसे फ्लिप करेंगे। आप देख सकते हैं थोड़ा सा मेरा टूट गया है बट कोई नहीं, आ, इसे फिर भी ये बहुत अच्छा लगता है। And same flame same flame पे हम दो मिनट से दूसरे साइड भी हम अच्छी तरह से सेम प्रोसेस से कुक कर लेते हैं। एंड दूसरे साइड मैंने विदाउट कवर के इसे कुक किया है। एंड अब ये दो मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं ये बिल्कुल अच्छी तरह से कुक हो चुके हैं। एंड अब मैं गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर लेती हूँ और अब मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। और आप चाहें तो इसे अपने शेप में, आप मन चाहे शेप में इसे पिज़्ज़ा वाला लुक देने के लिए आप इसे कट कर लें। और अब हमारी cheese omelette बनके बिल्कुल तैयार है और अब मैं इसे गर्मा गर्म प्लेट आउट कर लेती हूँ। एंजॉय। अगर आज की रेसिपी आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, मेरे चैनल चैनल को सब्सक्राइब किए हुए कहीं मत जाइएगा और साथ ही साथ नीचे कमेंट डाउन करके ज़रूर बताइएगा कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी, क्योंकि इससे मुझे मिलता है ढेर सारा मोटिवेशन ताकि मैं आप सबों के लिए अच्छी से अच्छी रेसिपी लेकर आ सकूं। एंड मिलते हैं ऐसे ही एक नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बी हेल्दी, बी सेफ।